गुद मॉर्णिंग स्टूडेंट तुडेंट तोपिक इस फ्रेंड्स ओफ दा ट्रीज यह चैप्टर टू है हमारा तो यानि की पेड के मीत्र तो यह हमारी स्टोरी है और स्टोरी से रिलेटेड यहां पर हमने कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स लिए हैं जो हमने यहां पर लिखा है तो सबसे पहले हम उसे पढ़ लेते हैं फिर हम उसके बाद स्टोरी पढ़ेंगे तो प्लेंटी प्लेंटी मीन्स बहुत कॉंस्टेंटली मीन्स हमेशा वुटपिकर मीन्स हुद हुद एक चड़िया होती है उसका नाम होता है श्रिल मीन्स तेज नेक्टर मीन्स रस बाट मीन्स जाल फ्रेंड मीन्स मीत्र फेडर मीन्स पंक बिटल्स मीन्स जिंगूर एनीमी मीन्स शत्रू तो यह हमारा डिफिकल्ट वर्ड्स थे जो इस रेलेशन से रिलेटर थे तो हमारी स्टोरी शुरू होती है कि एक पेड होता है बहुत समय पहले की बात है कि एक पेड होता है और उस पेड पर एक हुद-हुद नाम की नीची घ्या रहती है और चडिया और पेड़ दोनों में बहुत गहरी मित्रता होती है उसी पेड़ के नीचे घास थी बहुत हरी भरी घास थी और उस घास के अंदर जीनगूर बहुत सारे जीनगूर रहते थे तो जींगुर क्या करते थे अक्सर वो उस घास को जो हरी भरी जूसी जो घास थी वो उसे खाते थे और अपना जीवन यापन करते थे तो इस तरह से वो अपना घास खा करके पूरे दिन रहते थे लेकिन ये सारी चीज़े खुदूत नाम की जो चुरिया थी उसे पसंद नहीं था और वो उसका शत्रू बन गया था यानि कि वो अक्सर उसे मार डालता था जिंगुर को तो इस तरह से वो दोलों आपस में शत्रू बन गए थे एक दिन की बात है जब खुदूत बाहर से आता है और वो बहुत थोड़ा सा ठका हुआ होता है और वो आगर के उसी पेड़ की नीचे बैठ जाता है तो वो जब देखता है उसकी नज़र जब घास पे जाती है तो घास कैसी होती है कि घास बिल्कुल भी एकदम साफ होती है वहाँ पर घास बहुत ही कम लगी होती है सब उसे जिंगुर खा जाते हैं यहाँ तक जो पेड़ की पत्या होती है उसको भी जगा जगा पे छेद होत लुख और मैं तुम्हें बहुत इस तरह से parfois तो तुम्हें तो यह एक्छा ओगा और मैं मार डालुएंगा लेकिन कवर उसके बाद होता है तो वह कहता है तुमslग मधुमक्ही जो शर्थ की मख्ही होती है मध्मक्ही हो से तुम लोग क्यों नहीं आहे सीक्टे देखो वो कितना मनलों कि मेहनत करती हैं, और यानि कि पेड के पास जाती हैं, फूलों का रस पीती हैं, लेकिन वो किसी प्रकार का भी नुक्सार नहीं पहुचाती हैं ताकि पत्तियों को किसी परकार नुकसार ना हो तो इस तरह से biz MAN emakhi says above दूर ज्याँ होते हैं चे pillar कहने पर पीड़ कहता है यहां अगर यह इस तरह से करेंगे जिन्गुर इस तरह से करेंगे यानि कि सारी घास को खार डाेंगे बरबाद कर देंगे तो जरूर इनको पनिश किया जाएगा कुछ नहीं बोलते हैं किईयुकि उनका मुझ होता है वो पुरी घास से भरा हुआ होता है इसके बोल कुछ कुछ नहीं बोल पाते हैं वो हमें मारे भी ना और हम आराम से घास भी खाते रहें। तो उसने सोचा कि हुदूत की तारीफ की जाए और उसके गाने की, कि उसकी आवास की तारीफ की जाए और कहा जाए कि तुम्हारी आवास बहुत अच्छी है तो मुझे गाना सुनाओ। हुदूद क्या करता था हुदूद की जो आवाज सुनता था अक्सर वनवकि जो उसका गाना सुनता था तो हुदूद जो था वो उससे बहुत खुश हो जाता था यानि कि जो भी हुदूद का गाना सुनता था वो उससे बहुत खुश हो जाता था तो एक दिन जिंगुर ने कहा कि हुदूद से गाना गाने के लिए कहा तो हुदूद क्या करते थे अपना गाना शुरू कर दिया लेकिन हुदूद की जो आवास थी वो बहुत ही बेसुरी थी तो इसलिए उसका गाना कोई सुनना पसर नहीं करता था तो जैसे ही उसने गाना शुरू किया उसी पेड़ पंतियों को जुका दिया और पेड़ की अपनी पतियों को जालने लगा। ये देख करके बहुत घुणललियू को उसे लगा किकिमि उक्षाएं और मालना शुरू कर दिया। इस तरह से जीगूर ने क्या कहा, सोचा कि अब ये तो मेरा दुश्मन है और इससे तो सब समझ में आ गया, क्यों ना हम अपना कहीं अच्छा सा ठीकाना डूंड ले और छुप जाए, तो उसने क्या कि वही पेड की छाल के अंदर उसने घुसना शुरू किया, उस पेड की छ जिससे वह दर्द से कराहता था, जब वह दर्द से कराहता था, तो जीगूर ने कहा, क्यों अब भाई तुम क्यूं करा रहे हो, जब तो मैं उसकी आवाज गाना सुन रहा था, तब तुम ने इस तरह की हरकत की, कि अपनी पेड की पत्तियां गिलाना शुरू कर दिया, और हुदूत समझ गया कि उसका दाना बेसुरा है अब तुम क्यों करा रहे हो तो इस तरह से जिंगुर उसे बोला अपने दोस्त की कराहनी की आवाज सुन करके जो हुदूत था वो उसकी जो पीड़ा थी उसको समझ गया और कहा कि दोस्त तुम परिशान ना हो रुको मैं तुम्हारी मदद करता हूँ तो वो उसने क्या किया कि हुदूद के जो चोच थी तो उसने क्या किया उस चोच से छाल पर मारना तेज तेज मारना शुरू कर दिया यानि कि अपनी चोच को पेड़ पर मारना शुरू कर दिया जो छाल जहां पर जिंगूर रह रहे थे और उस छाल पर इतनी तेज तेज से मारा था कि जिंगूर मरे जा रहे थे तो इस तरह से वह बहुत तेज और तेज बार बार बहुत तेज से वह जिंगूर को चाल पे मारता और जिंगूर मर जाते थे तो इस तरह से धीरे-धीरे करके सारे जिंगुर मर गये थे, तो फिर उसके बाद इस तरह से जिंगुर जब मर गये, तो पेड को काफी आराम मिला, यानि कि उसके दर्द में काफी आराम मिला, और इस तरह से उसने अपने दोस्त की सहेता की, तो जींगुर ने पेड़ ने हुदूत का धन्यवाद किया और कहा कि हुदूत वास्तों में तुम मेरे एक अच्छे मित्र हो जो तुमने मेरी इतनी कठीन परिस्तिती में मेरी साहता की है तो हुदूत ने भी कहा कि हां तो मैं तुम्हारा अच्छा मित्र हो लेकिन तुम भी मेरे बहुत अच्छे मित्र हो तो यह हमारी कहानी थी यानि कि हमें एक डूसरे की साहता करने चाहिए जब कोई भी विपत्ति आती है तो हमें घबराना नहीं चाहिए बलकि एक साथ मिल कर कि उसका सामना करना चाहिए तब हम उस विपत्ती से निकल पाएंगे तो यह हमारी स्टोरी थी आए थिंग आपको स्टोरी समझ में आई हो तो थैंक यू